नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम Desh k mudde में। हमारे आज की कड़ी का मुद्दा है भारत की चरमराती अर्थव्यवस्था। पिछले तीन वर्षों में यूपीए दो की सरकार दो मुद्दों पर मुख्यतः समाचारों में घिरी रही है। एक, भ्रष्टाचार के लिए, दूसरी, भारत की आर्थिक विफलता के लिए। आज इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं Bharatiya Janata Party के राष्ट्रीय प्रवक्ता श्री Prakash Javadekar जी। स्वागत है आपका हमारे आज के खास कार्यक्रम में। सर, मेरा पहला प्रश्न आपसे ये होगा कि यूपीए सरकार के तीन साल के कार्यकाल में जिस तरह की इकोनॉमिक मैनेजमेंट रही है, उसके बारे में आपकी असेसमेंट क्या है?
पहले तो ये तीन साल का काला काल नहीं है, ये आठ साल का है। और लगातार आठ साल इन्होंने एनडीए ने जो एक बेहतर आर्थिक स्थिति उनको बहाल की थी, उस विरासत को ध्वस्त करते हुए देश को एक ऐसे कगार पर लाके खड़ा किया है कि जहां दुनिया का इस भारत के आर्थिक विकास की स्टोरी में जो विश्वास था, वो विश्वास एक तरह से चरमरा गया है। और इसलिए we always say that NDA converted a sagging economy into a prosperous economy, and this UPA regime for eight years have converted a prosperous economy which they inherited from NDA into a crisis economy. ये जो किया है, और खासकर जिन्हें आर्थिक विशेषज्ञ कहा जाता है प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह को, वो राजनेता तो है नहीं, लेकिन अब तो ये साबित हो गया कि वो अर्थनेता भी नहीं है, क्योंकि आर्थिक विशेषज्ञ उनको बताते हैं और 91 के सुधार की उनके लिए बहुत बात होती है, लेकिन वो जरूर अपने विषय के पढ़े लिखे हैं, लेकिन उस समय भी नरसिंह राव थे जिन्होंने वो धृष्टता दिखाई, राजनीतिक इच्छा शक्ति जताई और सुधार के कदम उठाने को निर्णय लिया।
जी। जी।
अब हम देख रहे हैं कि प्रधानमंत्री होकर भी राजनीतिक नेतृत्व न होने के कारण, राजनीतिक इच्छा शक्ति के अभाव में एक तरह से लकवा मार गया है सरकार को, और इसलिए आर्थिक स्थिति जो बहुत बेहतर हो सकती थी इसको हमने ध्वस्त कर दिया खुद ही।
सर, जैसे आप कह रहे हैं कि इकोनॉमी को इस सरकार ने ध्वस्त कर दिया है, परंतु जब भी वित्त मंत्री से ये प्रश्न पूछा जाता है तो वो टोटली रिजेक्ट कर देते हैं किसी भी इकोनॉमिक मिसमैनेजमेंट की रिपोर्ट को, जिस तरह से उन्होंने एसएनपी और फिच की रिपोर्ट को भी रिजेक्ट कर दिया था। तो क्या आपको ऐसा लगता है कि जो भारतीय सरकार है अभी वो टोटली एक डिनाइल मोड में रह रही है?
देखो, what is ailing the Indian economy? There are three things which is the hallmark of this UPA government: indecision, Corruption and inflation, misgovernance and governance deficit. So these are become the hallmark of this regime. Let me give example. अब यू जब जब कांग्रेस सरकार आती है महंगाई बढ़ती है, और जब जब BJP सरकार आती है तो 77 में हो या 98 से हो, तब तब महंगाई को लगाम लगता है।
जी जी।
क्यों ऐसा होता है? हमने कोई जादू नहीं है हमारे पास, लेकिन हमारे पास अटल जी का नेतृत्व था और जो अटल जी ने प्रधानमंत्री रहते जो काम किया, एक दो ही काम किए कि खाद्यान्नों के भंडार पर पर्याप्त भंडार तो रखा, लेकिन इतना अधिक नहीं रखा कि जैसा आज हो रहा है कि सड़ रहा है लेकिन लोगों को महंगा मिल रहा है।
जी जी।
तो हमने समय चलते बाजार में वो अगर महंगाई बढ़ने की थोड़ी भी सूरत देखी तो हर पंद्रह दिन के बाद हम उसको देखते थे और मार्केट इंटरवेंशन करते थे। और बाकी सारे प्रोडक्शन ठीक हो, देश की जितनी ज़रूरत है वो पूरी हो, दाल हो, तेल हो। 2003 तक हम खाद्यान्न तेल एक पैसे का भी आयात नहीं करते थे। आज पचास हजार करोड़ से ज़्यादा का, यानी आधे से ज़्यादा तेल देश में खाद्यान्न का ये आयात होता है।
जी।
ये कितना दुर्भाग्य है। तो हमारे हाथ में नहीं रही कीमतें। फिर पेट्रोल का है, जब अटल जी सरकार गई तब तीस रुपये पेट्रोल था, अब अस्सी रुपये के दरमियान हो गया। क्यों? क्योंकि सरकार ही सौ फीसदी टैक्स उस पर लगाती है।
जी।
तो ये सरकार की आर्थिक नीति ऐसी है कि जो महंगाई को बढ़ावा देती है, न कि महंगाई को लगाम लगाती है। और एनडीए ने महंगाई को लगाम कैसे लगाया जा सकता है ये दिखाया, और इस सरकार ने महंगाई पर हावी नहीं हो सकी। उन्होंने केवल किया कि they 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 resorted to the monetary policy of raising interest rates through RBI for 13 successive times
ji sir.
over the period of three years. From 5% of the basic rate, they have taken it to 8%. और ये जो आठ पर ये गया, इससे तो उल्टी महंगाई में आग और लगी, क्योंकि ईएमआई के दरें बढ़ी और घर होम लोन महंगा हुआ, वाहनों के लिए कर्जा महंगा हो गया और सब तरह के एक महंगाई आ गई। तो इससे महंगाई को अगर एड्रेस करना है तो सप्लाई साइड देखनी पड़ती है, इन्होंने वो नहीं देखी।
जी सर। सर, जैसा आप कह रहे थे कि अटल जी का नेतृत्व मुख्य कारण था इकोनॉमिक मैनेजमेंट का एनडीए के काल में सही होने का, तो इस सरकार के नेतृत्व पर एसएनपी की रिपोर्ट में लिखा गया था कि सोनिया गांधी और मनमोहन सिंह के बीच में जो अथॉरिटी का डिवीजन हुआ है, नेतृत्व का डिवीजन हुआ है, वो एक मुख्य कारण है आज हाल फिलहाल में Economic Crisis का। क्या आप इस बात से सहमत हैं?
देखो, नेहरू जी प्रधानमंत्री थे, शास्त्री जी थे, इंदिरा जी थी, राजीव जी थे, फिर नरसिम्हा राव भी थे और अटल जी।
जी। जी।
तो ये सब प्रधानमंत्री जो रहे वो उस समय के जनता के भी नेता थे, पार्टी के भी नेता थे, मंत्रिमंडल के भी नेता है।
जी।
लेकिन मनमोहन सिंह के साथ ऐसा हुआ, न वो जनता के नेता है न वो आ, पार्टी के नेता है, क्योंकि इसलिए वो नेतृत्व दस जनपद में है और he is in office but he is in office but not in power.
जी।
ऐसा पहली दफा ऑफिस और पावर का जो सेपरेशन हुआ उसके कारण एक पॉलिसी पैरालिसिस आया और जिसमें दोनों के विचार अलग है, दोनों का दृष्टिकोण अलग है और इसलिए मनमोहन सिंह चूंकि वो एक ब्यूरोक्रेट रहे, एक विशेषज्ञ करके रहे, आर्थिक तन्यता की बात उनके साथ जुड़ी, लेकिन वो निर्णय करके राजनीतिक नेतृत्व देने में नाकाम रहे और इसका परिणाम अर्थनीति पर भी हुआ।
जी। सर, हाल फिलहाल में अजीम प्रेम जी ने कहा था कि India is without a leader, there is no leadership in India. Lakshmi Narayan Mittal ने भी कहा था कि जो भारतीय सरकार है उसका कोई भी ऐसा कदम नहीं दिखता जिससे भारत में गरीबी हटेगी। और तीसरा ये हुआ था कि इंडियन एक्सप्रेस में एक एडिटोरियल छपा था जिसमें कहा था कि this might be the end of India super power dreams. Sir, do you share that assessment?
सब बड़े यशस्वी उद्यमी है और ये देखो अटल जी के छह साल में हमने क्या किया, जो BJP ने किया कि आर्थिक उद्धार के कुछ कार्यक्रम ऐसे किए कि जैसे अब IT का ग्रोथ, IT एकदम नया नया उद्योग था, वो अटल जी ने भापा कि इसमें बहुत बड़ी क्षमता है कि हमारा एक्सपोर्ट बहुत होगा क्योंकि बौद्धिक संपदा का खेल है और उसको 50 बिलियन डॉलर तक ले जाएंगे, ये उनका विश्वास था और इसलिए उन्होंने एक 10 साल का टैक्स कंसेशन दिया।
जी। जी। जी।
ये पॉलिसी निर्णय है।
जी।
जो मोबाइल इंडस्ट्री थी वो ग्रो कर रही थी और अटल जी की सरकार ने ये समझ लिया कि मोबाइल ये देश के हर एक के हाथ में होने वाला है आने वाले दिनों में, लेकिन उसके लिए जब नीलामी किया था और नीलामी के बाद भरने के लिए कंपनियों को पैसे नहीं थे तो कंपनियां लाइसेंस और लेके आई अटल जी के पास कि भाई हम नहीं चला सकते उद्योग। अब अगर सरकार कोई निर्णय लेने की क्षमता में नहीं होती तो वही मोबाइल इंडस्ट्री का सत्यानाश हो जाता, लेकिन अटल जी ने नीलामी जो हुई थी वो रद्द करके हुए एक रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल किया और उसमें कांग्रेस समेत सभी पार्टियों को साथ में लिया और उनका भी सहमति लिया और इसके कारण ये हुआ कि विनाशायास एक हुआ, यानी जो हो गया था वैसा नीलामी रद्द हुई।
जी।
ये आज कल्पना नहीं कर सकते कि that somebody can somebody can cancel the already auction which has already taken place and shift to a new model, and he went to a new model, but that ensured the growth of uh, the mobile industry.
जी। जी। ji.
जैसे हमने रेलवे में जनरल बजट से पैसा डाला तो इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रोथ में जो काम किए कि रेलवे को एकदम सुधार के रास्ते पर लाया, रेलवे की क्षमता बढ़ी।
जी।
रोड बनाए गोल्डन क्वाड्रिलेटरल, सड़क बनाए परमानेंट जो आज़ादी के बाद नहीं बने थे गांव में, तो देहात गांव में प्राइम मिनिस्टर सड़क योजना बनी।
जी।
फिर एयरपोर्ट का आधुनिकीकरण का नींव रखी गई और बंदरगाहों का निर्माण किया।
जी।
तो एक सब तरह के संसाधनों का विकास किया गया जिससे रोजगार भी पैदा हुआ, उत्पादन को भी चालना मिली और साथ ही साथ उससे एक जॉब रिच ग्रोथ तैयार हो गई और एक नया ढांचा हो गया जो विकास की मूल नींव होती है।
इनफैक्ट अजीम प्रेमजी या लक्ष्मी नारायण मित्तल ही नहीं बल्कि मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के चीफ इकोनॉमिक एडवाइजर खुद जो कौशिक बासु जी हैं, उन्होंने कहा था कि the reforms in India are not possible before 2014। Sir, what did he mean when he said so?
If he is telling about the political compulsion, Atal ji was leading, uh, a coalition of 23 parties, but he could carry all parties together.
Ji.
Again, it shows a lack of political will and political leadership. The skill of coalition management is different. It requires that statesmanship in the political leadership, which is today absent. And that is the real issue. The issue is not the coalition. Uh, but in a way he says yes, because after 2014 it will be BJP rule.
Ji.
So reforms and progress is possible only after 2014 and not in the regime of the Congress.
Sir, Congress regime की आपने बात की, पिछले 3 वर्षों में जो कांग्रेस रजीम रही है वो करप्शन स्कैंडल्स को लेकर भी समाचारों में घिरी रही है। सर, करप्शन स्कैंडल्स कि, किस हद तक एड और सपोर्ट करते हैं Economic Crisis को?
The 2G, CWG are cases of net loss to the state exchequer.
Ji.
But there are other types of corruption. Air India and Indian Airlines, both were profit earning companies.
ji.
ये दोनों जो प्रॉफिट कमा रही थी उन कंपनियों का मर्जर करके, विलय करके एक ऐसा नया एयर इंडिया बनाया कि जो घाटे में चला गया। जिस कंपनी की टर्नओवर सालाना 15,000 करोड़ है, उसने 60,000 करोड़ का सामान खरीदा, विमान खरीदे। दुनिया में विमान की इंडस्ट्री में हर 24 घंटे में एक हवाई जहाज 16 घंटे काम करता है, इनका 9 घंटे काम करता है।
जी।
इन्होंने अच्छे अच्छे रूट जहां बहुत ज़्यादा डिमांड थी और फुल जाते थे, वो रूट्स प्राइवेट कंपनियों के लिए छोड़ दिए और इन्होंने बायलैटरल्स किए और करप्शन किया।
जी।
एक एयर इंडिया को उन्होंने 50,000 करोड़ के घाटे में ले गए। अब अगर उसको फिर रास्ते पर लाना है तो देश को 50,000 करोड़ देना पड़ेगा।
जी।
यही स्थिति M T N L, B S N L की है।
जी।
उसका एक्यूमुलेटेड लॉस आज 30,000 करोड़ है, अब ये 50,000 करोड़ हो जाएगा। अच्छा, आज पावर कंपनियां जो है बिजली के क्षेत्र में इन्होंने परमिशंस तो बहुत लोगों को दे दिए, लोगों ने लगाना काम भी शुरू किया, लेकिन कोल लिंकेजेस नहीं दे रहे।
जी।
अब विदेश से कोल लाकर यहाँ महंगा पड़ रहा है, तो इसलिए कोल के सैंतीस हजार, thirty seven thousand megawatt projects are on hold. Bellary में कोर्ट के निर्णय के कारण सारा खदान बंद हो गया, वहां स्टील फैक्ट्रियां लगी थी, वो धरे के धरे रह गई। तो इस तरह से देश में, और गुजरात ने जैसे एग्रीकल्चर में चौदह परसेंट का विकास करके दिखाया, ये नहीं दिखा रहे।
जी।
तो सारी तरह से जहां विकास संभव है, ये इन्होंने कहा था कि एनडीए ने ग्यारह किलोमीटर रोड बनाया रोज, हम बाईस किलोमीटर बनाएंगे, अब पाँच किलोमीटर भी नहीं बन रहा है।
जी। पाँच किलोमीटर कम पर है।
तो ये हर क्षेत्र में ऐसे पिछड़ गए और इस तरह से उनकी इम्प्लीमेंटेशन की जो ताकत है वो नहीं है, पॉलिटिकल will नहीं है, और इसलिए पूरी अर्थव्यवस्था जिसमें बहुत अच्छी संभावना है उसको लड़खड़ाया।
पर एक सवाल मैं आपसे फिर पूछना चाहूंगा, can this be the end of India story अगर इसी तरह से सरकार की नीतियां चलती रही इकोनॉमिक फ्रंट पे तो?
No, it is already people are doubting the India story because they have definitely, uh, lost the momentum which NDA generated.
Ji.
But I believe in the entrepreneurship of the Indian industry. I believe in the entrepreneurship and savings ability of the Indian common man.
Ji.
I believe in the resilience of the Indian economy.
Ji.
And that is why I believe that this is the watershed period, uh, for the Indian economy, but we will come out of it. And once we assume the office, the whole investment climate will change. You will start getting result only because the regime change has happened. And every time when inflation and corruption, inflation on the back of corruption or corruption on the back of inflation is a diabolic mixture and a sure recipe for a regime change. और सत्ता बदलाव होता है, हमारी सत्ता आती है तो अपने आप बदलाव दिखने देगा, विश्वास बढ़ेगा लोगों का, और साथ ही साथ हम निर्णय भी करेंगे जो उस समय आवश्यक होंगे, और उसके साथ ये देश के विकास की स्टोरी को फिर आगे बढ़ाएंगे। ये मरी नहीं है, लेकिन उन्होंने उसका मोमेंटम, मौसम जिसे बोलते हैं, घाट के क्षेत्र में जब वाहन चलता है तो ट्रक चलता है तो उसका एक मौसम होता है, वो मौसम अगर टूट गया तो वो लड़खड़ाता है।
जी। जी।
वैसे इन्होंने इसका मौसम तोड़ा है, इसलिए लड़खड़ा रही है।
जी। अपने डिफेंस में सरकार ने हमेशा कहा है जो अभी प्रिवेलिंग Economic Crisis है वो एक्सटर्नल फैक्टर्स के वजह से। Sir, do you share that view of the government?
ये सही नहीं है। पहले जब करप्शन की चर्चा हुई इंदिरा जी के ज़माने में, उन्होंने कहा ये ग्लोबल फिनोमिना है। अब भी ये कह रहे हैं महंगाई में तीन उदाहरण दे रहा हूँ। आज रुपये की कीमत कम हो रही है, सत्तावन रुपए में एक डॉलर मिल रहा है, जो तीस परसेंट एक साल में उसका डिवैल्यूएशन हुआ।
जी। जी।
क्या एशिया का किसी दूसरे करेंसी का इतना डिवैल्यूएशन हुआ है डॉलर के मुकाबले?
जी।
नहीं हुआ है।
जो तो इसलिए दुनिया में हो रहा है, इसलिए हमें हो रहा है, ये सही नहीं है, क्योंकि दुनिया में करेंसीज दो पाँच परसेंट इधर उधर कम ज़्यादा हुई है, लेकिन ऐसा तीस तीस परसेंट एक साल में ड्रॉप नहीं हुआ है जो भारत के रुपये की हालत हुई है, रुपये की।
जी।
तो ये जो हुआ है इससे हमारी इंपोर्ट की कॉस्ट बढ़ी है, फार्मास्यूटिकल दवाओं की सबकी बढ़ी है, और जो पढ़ाई लिखाई के लिए विदेश में जा रहे हैं उनकी भी कीमतें बढ़ी है। तो ये हुआ। दूसरी चीज़ महंगाई की है। आज सारे दुनिया में फूड प्राइसेस चार परसेंट, पाँच परसेंट या दो परसेंट से बढ़ रहे हैं, और हमारे यहाँ दस परसेंट से नीचे आ ही नहीं रहा है।
जी।
तीन साल से लगातार प्रधानमंत्री कहते हैं कि अब तीन महीने में स्थिति काबू में आ जाएगी, तीन महीने में स्थिति और खराब होती है। तो मैंने अब उनको कहा कि आप यार आश्वासन तो मत दो, क्योंकि आश्वासन देते हो और स्थिति फिर और खराब होती है, तो ऐसा मत होने दो।
जी। सर, महंगाई के मुद्दे पर अगर आप और कुछ बोलना चाहिए, किस तरह का इम्पैक्ट होता है एक आम आदमी पर?
महंगाई से सबसे खराब असर होता है गरीब के जिंदगी पर, क्योंकि उसके यापन पर विपरीत परिणाम होता है। The real wages go down, his living standard is adversely affected.
ji. Ji.
Let us understand, एक मजदूर है, हर एक को कोई गवर्नमेंट के नौकरों जैसा महंगाई भत्ते में उछाल नहीं मिलता, तो भाई चार हज़ार रुपये कमा रहे, पाँच हज़ार रुपये कमा रहे, उसकी रोजी रोटी कमाने का जरिया जो है वो उतना ही रहता है, लेकिन हर रोज कीमतें बढ़ती है, तो वो दो बार सब्जी करता होगा तो अब एक बार करने लगता है, दो बार दाल करता होगा तो एक बार दाल यूज करता है।
जी।
तो ये धीरे धीरे <clears throat> उसके जीवन यापन पर भी विपरीत प्रभाव होता है। कुपोषण के बच्चे शिकार होते हैं, गरीबी से उसके बच्चों का पढ़ाई लिखाई का रास्ता बंद हो जाता है, उसके दवा पानी के लिए पैसा नहीं रहता, उसको जो भी जीवनावश्यक चीज़ें और जो आसान होती थी पहले वो नहीं मिलती, तो उसको घर लेने का सपना सपना ही रह जाता है।
जी। जी। जी।
और ये सब रोटी कपड़ा मकान सभी पर जब परिणाम होता है तो उसको तो ये महंगाई का बहुत बुरा परिणाम है। और इसलिए महंगाई देश के विकास के साथ जो थोड़ी महंगाई होती है वो चलती है, लेकिन देश का विकास कम और महंगाई ज़्यादा बढ़ती है तो लोगों को बहुत विपरीत परिणाम होता है।
जी। मुख्य विपक्षी दल होने के नाते आप आम जनता को कोई संदेश या कोई मैसेज देना चाहें?
भारत में असीम क्षमता है।
जी।
भारत के किसान, जब मैं पैदा हुआ तो देश की लोग आबादी तीस करोड़ थी, अब एक सौ बीस करोड़ हो गई, लेकिन बाहर से अनाज नहीं मंगाना पड़ रहा है और हमारे किसान ने वो दिया है।
जी। जी।
किसान में जज्बा है, मेहनत है, लगन है, लेकिन उसके खाद के, उसके दवाओं के इतने दाम बढ़ाओगे तो कंपनियों को फायदा हो रहा है, किसान घाटे में जा रहा है। इसलिए जो स्वामीनाथन ने कहा है कि सही लाभकारी मूल्य है कि किसान को उत्पादन का जो खर्चा आता है वो उससे 50% अधिक ऐसी लाभकारी मूल्य देना चाहिए, वो देना चाहिए। एक जो औद्योगिक नीति है वो देश के उद्यमियों को प्रोत्साहन देने वाली होनी चाहिए और उनमें इंस्पेक्टर राज न हो और उसमें करप्शन न हो। जैसे गुजरात में सारे लोग जाकर इन्वेस्टमेंट करने को तैयार होते हैं, तो वो मिसाल हमने पेश किया है।
जी।
बिहार में अगर तरक्की होती है, मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ में तरक्की होती है, उत्तराखंड हिमाचल में तरक्की होती है और झारखंड में भी लोग जाने लगे हैं, तो ये BJP का नमूना है विकास का।
जी।
और कर्नाटक ने तो कमाल करके दिखाया। तो इसलिए ये औद्योगिक विकास होगा, खेती का विकास होगा, सर्विसेज इंडस्ट्रीज का विकास हो ही रहा है, जॉब रीच ग्रोथ होगी, हर एक हाथ को काम, हर खेत को पानी, इस दिशा में जाकर इस देश को सुजलाम सुफलाम बनाया जा सकता है।
जी। जी। भारत को सुजलाम सुफलाम बनाने की दिशा में और उसकी आशा में कल सरकार ने आरबीआई बूस्टर का अनाउंसमेंट किया, आपकी उस पर क्या राय है?
मुझे तो लगा खोदा पहाड़ और निकला चूहा, क्योंकि इसमें तो उन्होंने ये ऐसा माहौल पैदा किया था प्रणब दा ने कि जैसे कोई ऐसे उपाय हो रहे हैं, कोई नीतिगत बदलाव आएंगे कि जिसके कारण देश को आशा मिलेगी, लेकिन नीतिगत तो निर्णय था ही नहीं। जो एक निर्णय बजट में लिया था उसको अमल 10 दिन में जो होना चाहिए था वो 60 दिन के बाद कर रहे विदहोल्डिंग टैक्स के बारे में।
जी। जी।
और जो आरबीआई ने किया है, एक्सटेंशन ऑफ लिमिट किया है कि जो विदेशी निवेशक भारत सरकार के सिक्योरिटी में पैसा डालना चाहते या जो भारतीय उद्योग बाहर से कमर्स के कमर्शियल लोन लेना चाहते, उसकी मात्रा में बढ़ोतरी की है। लेकिन मात्रा की दिक्कत कहाँ थी?
जी।
आज जो लिमिट थी उस उतना भी नहीं आ रहा है, तो मात्रा लिमिट बढ़ाने से पैसा कैसे आएगा?
जी।
पैसा तब आएगा जब देश में लोगों का विश्वास जगेगा, इसके लीडरशिप में विश्वास जगेगा। वो आज नहीं है, BJP आने पर वो होगा।
सर, आखिर में आप सरकार को कोई सजेशन देना चाहें जिससे इकोनॉमिक मैनेजमेंट बेटर हो सके?
हम सरकार को हमेशा तैयार है। अब एक जरूरत है कि आर्थिक गोलमेज परिषद जैसे एक round table, economic round table करे, सब पार्टियों को बुला सकती है, लेकिन इस सरकार की कोई इच्छा नहीं है कारगर।
जी।
और उसमें आर्थिक सुधारों का जो जनताभिमुख रीत, रीति भांति है, नीति है, उसको लागू करना चाहिए, करप्शन को समाप्त करना चाहिए।
जी।
ये लूटते जाएंगे और हम सुझाव देते जाएंगे, ऐसा तो नहीं होगा। तो यह हम नहीं देना चाहते, लेकिन हमारे पास पूरा योजना है देश का फिर से बहाल खुशहाली करने के लिए जो भी काम करना है, हमारा पूरा नक्शा तैयार है और हम उस पर आगे बढ़ेंगे।
जी। आप हमारे स्टूडियो में आए, आपने अपना समय दिया, बहुत बहुत धन्यवाद। तो जावड़ेकर जी का कहना है कि ये अभी इकोनॉमिक फ्रंट पे वाटरशेड पीरियड है।
भारत सरकार की नेतृत्वहीन दिशा के कारण भारतीय अर्थव्यवस्था लड़खड़ाई जरूर है, परंतु उन्हें भारत के फंडामेंटल्स पर, इंडियन इकोनॉमी के फंडामेंटल्स पर विश्वास भी है। आशा करते हैं भारतीय अर्थव्यवस्था जल्द Economic Crisis से निकलकर दोबारा पटरी पर आ जाएगी। फिर मिलेंगे किसी और मुद्दे पर, तब तक के लिए नमस्कार।